नमस्ते दोस्तो अनीता जेन रेसेपी में आपका स्वागत है मैं अनीता जेन आज आलू की लच्छा दाटिक्या बनाएंगे तो चले शुरू करते हैं इसके लिए मैंने लिए पांच आलू ये कच्छे आलू है इनके छिलके एखाएंगे सबसे पहले तो ये मैंने सबी आलू चील लिए और पाने से साप कर लिए अब इसे हम ग्रेट करेंगे तो मैं इससे कर रही हूँ इस तरह से कर लेंगे लंबे-लंबी इस तरह से लंबे-लंबी आए ये मैंने सबी आलू को ग्रेट कर लिया है अब इसका पानी निकालेंगे तो इस तरह से निकाल लेंगे इसका पानी अलू मेंसेर पानी अच्छे से निकालना है यह मैंने अच्छे से निकाल लिया है अब इसके प्हें अब जोक्री मै फॉन लिए ए तो पांच टेबल स्पूनी मैंने आप इसके हो झालेंगे और मिक्स कर लेंगे एक आलू में एक चम्हपगा निखालें ले लो कि अजर्माद देजाब गए टो नहीं डिखालेंगे तो ठीक की सबनेगी एसलिए आलू केछ पाणी अच्छी तरह निकाले अब कौन फ्लॉर को अच्छी तरह मिक्स करें अब इसकी हम टिकिया तयार करेंगे पहले तो इसे लट्डू की जैसे कर लेंगे और इसे अब दवाएंगे इसे थोड़ा भानने में थोड़ी से दिक्कत होती है तो आराम से कर ले इस तरह से बना लेंगे यह हम लच्छा टिकिया बना रहें तो इसमें लच्छा आने भी जरूरी है अच्छे तरह दवाएंगे ने तो यह फैल जाएगी हमने सभी टिकिया बना के तयार कर लिए अब सबसे पहले हम एक टिकिया तल के देखेंगे तेल गरम कर लिया है तरह एक टिकिया को सेख लेंगे तरलेंगे अगर फैल रही है तो कूछ लो ओर टाल लेंगे गजश सीम रखेंगे अभी थोड़ी देर के लिए यह हमारी टिकिया फैली नहीं है अब इसे पलट देंगे और दूसरे टिकिया भी डाल देंगे इसके अंदर और इनने सेख लेंगे जैसील में रखेंगे इन्यमों सीम इमy ऐसे शेक पेर अगर ते अन्दर से रह जाएगी इन्य सेख लेंगे व्राउन होंए्यरें इसी तरह सभी टिक्या सेख लेंगे यह मैंने सभी टिक्या बना के तैयार कर लिए अब इसमें चार टिक्या ले लूँगी और इनको अलका सा दबा देंगे देखें कितनी अच्छी क्रिस्पी बनी है अब इसमें चाट मसाला डालेंगे चुटकी बड़ चाट मसाला डाल देंगे चारों में ही अब इन टिक्याओं पर हरी चाटने डालेंगे यह तिक चमच डाल देंगे सभी पर अब मीठी चाटनी यह हमारी आलू की लच्छा टिक्याओं बनके तयार हो गई है अब इसे आप भी ट्राइ कीजिए मेरे वीडियो को लाइक एंसेर जरूर करिए और आने वाले सभी वीडियो को देखने के लिए मेरे चनल को सब्सक्राइब कीजिए ठेंक यू